Assalamu alaikum to class, how are you all students? I hope you will be fine. Students, as you know that, it's our maths lecture and we are discussing the topic division. Students, today we are going to discuss page number 83. बचो आप देखें, यहाँ पे कुछ questions given हैं हमें division की. बचो इन questions को हमने divide करना है. बचो divide करने के बाद, यहाँ पे देखें, लिखा हुआ है check. बचो इन questions को check भी करना है. बचो पहले हम इन questions को divide कर लेते हैं. Students, if you revise the table of 4, 4 7s are 28. बचो 4 का table अगर 7 तक पढ़ें, तो हमारे पास 28 आ जाएगा. So here I write 7. बचो अब हमने इस question को check करना है कि क्या जो हमने 7 answer जो हमारा आया है, क्या यह ठीक है? बचो चेक किस सरह से करेंगे? बचो अब देखें, here बचो जिस number से हमने divide किया है, वो number है 4. और जो answer हमारे पास आया है is 7. बचो 4 और 7 को हमने multiply करना है. बचो 4 और 7 को multiply करने से अगर answer 28 आ जाता है, तो ठीक है. तो बचो 4, here I write 4, multiply 7. 4 7s are, बचो 4 का टेबल अगर 7 तक पढ़ें तो answer becomes 28. 4 7s are 28. बचो देखेंगे 28 आ गया है. तो बचो इसको हमने पहले divide किया, then इसको हमने check किया. बचो इसी तरह, depart is. बचो गर 9 का टेबल आप लोग revise करें. 9 1s are 9, 9 2s are 18. So, here I write 2. बचो अब हमने इसको check करना है, तो बचो क्या करेंगे? जिस number से हमने divide किया है, जो second number है. बचो 9 को हम multiply करेंगे 2 से, जो answer हमारे पास आया है. ठीक है? Here I write 9 multiply 2. 9 2s are 18. बचो अब देखें, 18 जो है, यह वही number आगया है, जिस number को हमने divide किया था, जो हमारा first number है. ठीक है? इसी तरह, बचो, E part. बचो 4 का टेबल आप लोगों ने revise करना है. 4 का टेबल पढ़ें, तो बचो 4, 4s are 16. 4 का टेबल 4 तक पढ़ेंगे, तो here is 4. बचो, अब हमने check करना है, तो बचो, जो second number है, हमारे पास 4, और जो answer आया है, बचो, इन दोनों को multiply कर देंगे. 4, multiply 4. 4, 4s are, बचो, अब answer अगर हमारे पास 16 आता है, तो ठीक है हमारा question. 4, 4s are 16. तो students, in this way, you have to solve the page number 83 on your book. Good luck to class!